तो आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छा reuse लेके आई हूँ इस तरीके के कार्डबोर्ड का। अगर आपके पास भी प्रेशर कुकर के, डाइनिंग सेट के कार्डबोर्ड हैं तो उसे फेंकने से पहले दोस्तों ये वीडियो ज़रूर देख लीजिए। तो ये है मेरा एक कार्डबोर्ड जिसमें मेरा आया था इलेक्ट्रिक प्रेशर कुकर। तो पहले इसको हम खाली कर लेते हैं और इसमें दो ये थर्माकोल हैं जो उसको सपोर्ट करते हैं प्रेशर कुकर को। तो बस आपको सबसे पहले क्या करना है, जो थर्माकोल है उसको उसी के अंदर रख लीजिए और इसके नीचे बेस में मैं लगाऊंगी साइड से पहले सेलो टेप। सेलो टेप इसलिए कि ये अच्छे से टाइट हो जाए और ये हिले बिल्कुल भी ना। तो बेस में मैंने थर्माकोल लगा लिया, उसके बाद मैंने इसे सेलो टेप लगा दिया। उसके बाद इसे आप अच्छे से कोई भी पुराने पेपर या पुरानी रद्दी से आप इसे अच्छे से भर लीजिए। उसके बाद जो दूसरा थर्माकोल था वो भी मैं इसमें लगा लूँगी और फिर इसके ऊपर लगा लूँगी सेलो टेप। सेलो टेप से ये अच्छा सा एक हैवी हो जाएगा और इसका बेस बहुत अच्छे से मजबूत हो जाएगा। अब इस कार्डबोर्ड को हम पूरी तरीके से कर देंगे बंद और बंद करने के लिए आप इस पर पहले अच्छे से बंद कर ले, उसके बाद आप इसमें लगाएं सेलो टेप। सेलो टेप लगाने से अच्छे से सिक्योर हो जाएगा कि ये बिल्कुल भी नहीं खुलेगा। तो अच्छे से इसे चारों कोने में मैं सेलो टेप से इसे सिक्योर कर लूँगी। तो ये देखिए, ये इसका नीचे का पार्ट होगा दोस्तों और इसको टर्न करके ये इसका ऊपर का पार्ट है जहाँ पे हमने लगाया था अच्छे से थर्माकोल कि ये अच्छे से बेस मतलब इसका एकदम मजबूत हो जाए कि अगर इसमें कोई बैठे तो वो बिल्कुल भी टूटे नहीं। अब हमें लेना है यहाँ पे फेविकॉल। अब फेविकॉल में आप यहाँ पे लगा लीजिए कोई भी कलरफुल पेपर। कलरफुल पेपर नहीं है तो आप घर में पुराने कपड़े हैं वो भी इसके ऊपर फेविकॉल की हेल्प से पेस्ट कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे लगाया है दोस्तों कलरफुल पेपर। तो इसे हम पूरी तरीके से इसमें पेस्ट कर लेंगे, अच्छे से चिपका लेंगे। आजकल मार्केट में काफ़ी ज़्यादा जो वॉल पेपर्स होते हैं वो भी आप इसमें लगा सकते हो, वाटर प्रूफ होते हैं, उसमें पानी वगैरह भी गिर जाए तो भी कोई टेंशन नहीं है। तो उस तरीके के पेपर का भी आप यूज़ कर सकते हो। तो देखिए चारों कोनों से अच्छे से चिपक चुका है। ऊपर की साइड जो ये ऊपर वाला हिस्सा है इसमें मैं पूरे में पेपर नहीं लगाऊंगी, सिर्फ ये आधे पोर्शन में ही इस पेपर को रैप कर लूँगी। तो देखिए रैप हो चुका है, इसमें भी मैं फेविकॉल लगा दूंगी। बैक से मैंने यहाँ पे पेपर को कट करा है थोड़ा सा, तो उसकी शेप में मैं पेपर कट करके फिर उसे पेस्ट कर लूँगी। तो ये हमारी एक तरीके से टेबल बनके बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब इसके जो ऊपर के टॉप को और मजबूत करने के लिए अब हमें क्या करना है, यहाँ पे मेरे बच्चों को लूडो का एक काफ़ी हार्ड वाला कार्डबोर्ड है। आपके पास काफ़ी सारे पुराने गत्ते होते हैं जो काफ़ी हार्ड होते हैं, प्लाई आप ले सकते हो। और उसको मैंने और वाटर रेजिस्टेंट करने के लिए क्या करा, ये इस तरीके की शीट ले ली है, इसमें पानी वगैरह भी गिर जाए तो ये आसानी से पानी से साफ़ हो जाती है। तो इस तरीके की शीट मैं इसके ऊपर अच्छे से पेस्ट कर लूँगी। आप इसे डायरेक्टली ऐसे भी रख सकते हैं। यहाँ पे मैं इसलिए पेस्ट कर रही हूँ कि इसमें पानी वगैरह भी गिर जाए तो ये आसानी से साफ़ हो जाए, इसमें चाय कॉफ़ी हम रख लें। और यहाँ पे मैंने चेस की साइड से ही इसको पेस्ट करा है क्योंकि मेरे बच्चे चेस इतना नहीं खेलते, लूडो ज़्यादा खेलते हैं, तो उस साइड में इसको नहीं पेस्ट करूँगी। तो ये एक अच्छे से उनके लिए प्ले करने के लिए एक टेबल भी हो जाएगी। ये देखिए मैंने ऐसे अच्छे से कान चारों कोनों से पेस्ट कर लिया है, तो यहाँ पे वो गेम भी खेल सकते हैं। देन ये एक तरीके से टेबल बिल्कुल रेडी हो चुकी है, साइड टेबल बन के बिल्कुल रेडी हो चुकी है। कोई इसे बोल भी नहीं सकता कि हमने कार्डबोर्ड से बनाई है, एकदम नहीं। अगर आपके पास साइड टेबल नहीं है या छोटी टेबल नहीं है, मेज नहीं है, तो आप इस तरीके के पुराने कार्डबोर्ड से अपने के लिए साइड टेबल बना सकते हैं, बेड के कॉर्नर्स बना सकते हैं। बहुत ही यूज़फुल ये प्रोडक्ट है। बस मैंने इसे सिंपली अपने बेड के कॉर्नर में इसको रखा है और इसके ऊपर मैंने जो इसका टॉप बनाया था वो भी मैंने रखा है। ये काफ़ी ज़्यादा मजबूत है, आप इसमें बैठ भी सकते हैं, आपके बच्चे भी आसानी से इसमें बैठ सकते हैं। ये एक टेबल का काम भी करेगा, चेयर का काम भी करेगा। मैंने इसको साइड में रख के थोड़ा सा इसे डेकोर करा है। आप इस तरीके का कोई भी प्लांट्स इसके ऊपर रख सकते हैं, बच्चों के बुक्स या बच्चों के टॉय वगैरह कुछ भी आप इसे डेकोर करके रख सकते हैं। तो अगर आपके पास भी इस तरीके की कुछ बॉटल हैं तो मैं सिंपल DIY decor आपके साथ इससे बनाने जा रही हूँ। यहाँ पे लिया है मैंने green colour, acrylic green colour मैंने यहाँ पे लिया है। आप कोई से भी पसंद का अपना कलर ले सकते हैं। ग्रीन कलर से मैंने इसे पूरी तरह पेंट कर लिया है और जब ये पेंट अच्छे से हो जाए तो इसे हम ड्राई करने के लिए रख देंगे। तो जब ये ड्राई हो जाएगा तो हमें चाहिए यहाँ पे चावल। आप मोटा पतला कोई सा भी टाइप का चावल ले सकते हैं। तो थोड़ी सी क्वांटिटी मैं यहाँ पे पहले लूँगी और इसमें मैं डालूंगी acrylic yellow colour. Colour combination आप अपने हिसाब से बैठा सकते हैं। थोड़ा सा कलर डालने के बाद अब आपको क्या करना है, इसे राइस के साथ अच्छे से मिक्स करना है। जो येलो कलर है वो पूरा चावल में आ जाए, इस तरीके से आपको इसे मिक्स करना है चावलों को। तो ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हमें क्या करना है, इसको ड्राई होने के लिए रख देना है। मिनिमम एक घंटे में पूरा ड्राई हो जाएगा। देन थोड़े से चावल और लिए, इसमें मैंने लिया है वाइट कलर। तो वाइट कलर को भी हम चावल के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स होने के बाद इन दोनों को मैं ड्राई करने के लिए छोड़ दूंगी जब तक ये ड्राई ना हो जाए। ड्राई करने के बाद दोस्तों अब मैंने यहाँ पे लिया है थोड़ा सा फेविकॉल। फेविकॉल लेने के बाद मैंने इसमें थोड़ा सा अब यहाँ पे मैं ऐड करूँगी इसमें पानी, क्योंकि ये काफ़ी ड्राई हो चुका है फेविकॉल, तो इसे थोड़ा लिक्विड ही बनाना है, तो थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे।
पानी ऐड करने के बाद ये दोनों चावलों को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ये देखिए, इनका बहुत अच्छा कलर कॉम्बिनेशन आया है। अब मैंने यहाँ पे थोड़ा सा फेविकॉल अप्लाई करा थोड़ा थोड़ा करके ही आप इसे अप्लाई करिए और उसके ऊपर डाला है मैंने ये राइस। अगर आप पूरा एक साथ फेविकॉल लगा देंगे तो फेविकॉल ड्राई हो जाएगा, इसलिए थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में आप फेविकॉल अप्लाई करिए। उसके बाद आपको राइस डाल के इसको हल्का हल्का डैप डैप करना है कि अच्छे से इसमें चिपक जाए। इस तरीके से मैं पूरे में फेविकॉल अप्लाई कर लूँगी और फिर ये राइस इसमें लगा देंगे। बहुत ही अच्छा DIY है, आप अपने घर में आसानी से इसे बना सकते हैं और डेकोर के लिए तो बहुत ही सुंदर आइटम है। पूरी तरह से अप्लाई होने के बाद अब आपको क्या करना है दोस्तों, इसको हम रखेंगे थोड़ी देर ड्राई होने के लिए, जब तक ये सूख ना जाए। तो जब ये ड्राई हो चुका है तो बचा हुआ फेविकॉल है, इसे मैं थोड़ा सा पानी और डाल दूंगी। इसको काफ़ी हमें लिक्विडी फॉर्म में कर लेना है। जब ये काफ़ी लिक्विडी हो जाएगा, अब इसके बाद हमें नेक्स्ट स्टेप करना है कि जो भी हमें बॉटल है इसके ऊपर हम एक कोट और कर लेंगे। इससे क्या होगा, जो राइस है वो प्रॉपर तरीके से इसमें चिपक जाएंगे। तो एक कोट हम इसका पूरा फेविकॉल का इसके ऊपर लगा लेंगे, अप्लाई कर लेंगे। जब ये पूरी तरीके से अप्लाई हो जाए दोस्तों, उसके बाद इसे आप में सुखाए हैं और ये यूज़ करने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो इसे मैंने इसी टेबल के ऊपर इसे इसे रखा है। उसी तरह मेरे पे एक दूसरी बॉटल भी है, इसको मैं एक सिंपल तरीके से आपको डेकोर करना सिखाऊंगी। बस आपको क्या करना है, यहाँ पे लेना है फेविकॉल, कोई भी सा भी आप ग्लू ले लीजिए, उसको आप पूरी तरीके से बॉटल पे अच्छे से अप्लाई कर लीजिए। फेविकॉल अप्लाई करने के बाद इस तरीके का एक गोल्डन स्पार्कल आता है जो मार्केट में आपको इजीली मिल जाएगा किसी भी स्टेशनरी शॉप में, क्राफ्ट्स की शॉप में। बस आपको इस तरीके से उसे पूरी तरीके से पूरी बॉटल में स्प्रेड करना है। यहाँ पे आप सिल्वर, गोल्डन, रेड कई तरह के कलर्स इसमें आते हैं, बट मुझे गोल्डन कलर इसमें ज़्यादा अच्छा लगता है तो इसलिए मैंने इसे गोल्डन कलर इसमें डाला है। बस इस तरीके से आपको पूरी बॉटल में स्प्रेड कर लेना है और जितना भी एक्स्ट्रा गोल्डन कलर है उसे आप हल्का सा बॉटल को डैप कर लीजिए, वो सारा बाहर गिर जाएगा। तो इस तरीके से एक ये सिंपल तरीका है बॉटल को डेकोर करने का, इसे आप आसानी से घर में भी बना सकते हैं।
आई होप दोस्तों आपको ये वाला DIY भी पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो क्या करना है आपको मुझे कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताना है कि इनमें से आपको कौन सा वाला DIY पसंद आया। तो अब मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।
Toppen utav toppen.